मेरे प्यारे दोस्तों, एक massive update आई है siddharth pithani को लेकर और एक तरह से भांडाफोड़ भी कह सकते हैं। दरअसल ए डब्ल्यू एन न्यूज़ के सीईओ मिस्टर नासिफ फहाद ने एक ट्वीट कर siddharth pithani को आड़े हाथों लिया और सवाल पूछा कि क्या तुम्हें इन दो मेडिसिन्स के बारे में कुछ भी याद है, जो है रोपिनिरोल और हेलोपेरिडोल, जो कि आप इंद्रनील चक्रवर्ती यानी rhea chakraborty के पिता की बनाई गई प्रिस्क्रिप्शन के तहत विद्या केमिस्ट जो कि विले पार्ले में स्थित है, वहां से जाकर खरीदा करते थे और सुशांत को हर दिन दो बार इन दवाओं को खिलाया भी करते थे। और जब आपका रिपब्लिक टीवी से इंटरव्यू हुआ था तब आपने इस बात का जिक्र भी नहीं किया और बड़ी आसानी से भूल भी गए इस बात को। और इसी ट्वीट पे एडवोकेट विवेकानंद गुप्ता ने कहा कि मैंने तो पहले भी कहा था कि रिया सुशांत को इस तरह की मेडिसिन्स दिया करती थी जिसे खाने के बाद वो सारा दिन नींद में रहते थे और खुद को कमज़ोर भी महसूस किया करते थे। जहां तक बात पिठानी की है तो आप सबको याद होगा कि सुशांत के चले जाने के बाद उसने कितनी बेशर्मी से ये कह दिया था कि सुशांत ड्रग्स लिया करता था, जबकि इन पाँच महीनों में ऐसा कोई भी सबूत नहीं मिला कि सुशांत ऐसी किसी भी तरह की हरकतें करते हों। लेकिन इसी के उलट रिया और दूसरे लोग रोज़ ही इस चक्कर में फंस रहे हैं। कॉमेडियन भारती के बारे में तो आप सबने सुना ही होगा कि किस तरह वो आज गिरफ्तार हुई है। मतलब आप सोच सकते हैं कि अगर ये बात सच निकली तो किस तरह से एक सीधे साधे बंदे को जो अपनी फैमिली से इतना दूर रहता था, उसे ये लोग कैसी कैसी मेडिसिन्स खिलाकर बीमार कर रहे थे। घिन हो गई है इन जैसे लोगों से अब तो।